नमो नमः प्यारे बच्चों, Sanskrit कक्षा में आप सबका स्वागत है। बच्चों, आज हम फिर से पढ़ने जा रहे हैं Goudohanam लेसन नंबर थ्री और भाग चार। तो आइए बच्चों, हम सब पढ़ते हैं भाग चार Goudohanam. सप्तम दृश्यम, सातवां दृश्य। चंदनः, बच्चों चंदन बोलता है, नमस्करोमि तात, हे तात नमस्कार करता हूँ। पंचदश घटान इच्छामि, पंद्रह घड़े चाहता हूँ। पंचदश यानी पंद्रह, फिफ्टीन, घटान यानी घड़े, इच्छामि चाहता हूँ, मैं पंद्रह घड़े चाहता हूँ। किम दास्यसि, क्या दोगे? देवेश, देवेश कहता है, कथम न, क्यों नहीं? बच्चों, देवेश कुम्हार का नाम है। विक्रयणाय एव एते, ये बेचने के लिए ही हैं। गृहाण घटान, घड़ों को ले लो। पंचशतोत्तर रूप्यकाणि च देहि, और पाँच सौ रुपये दे जो दे दो। पंचशतोत्तर यानी पाँच सौ। चंदनः, चंदन बोलता है, साधु ठीक है, परम मूल्यम तु दुग्धम विक्रीय एव दातुं शक्यते। परंतु मूल्यम यानी मूल्य या फिर दाम, परंतु मूल्य तो दूध को बेचकर ही दिया जा सकता है। देवेशः, देवेश बोलता है, क्षम्यतां पुत्र, हे पुत्र क्षमा करो, मूल्यम विना तु, मूल्य के बिना तो एकम अपि घटम न दास्यामि, मैं एक भी घड़े नहीं दूंगा, बिना मूल्य के एक भी घड़ा नहीं दूंगा। मल्लिका स्वभूषणम दातुम इच्छति। बच्चों, जब देवेश नाम का कुम्हार बिना कीमत के घड़े देने के लिए तैयार नहीं होता है तो मल्लिका क्या करती है? स्वभूषणम दातुम इच्छति, वह अपने आभूषण यानी जो गहने पहने होती है वो देना चाहती है। स्व स्व आभूषणम दातुम इच्छति, वह अपने आभूषणों को देना चाहती है। तात यदि अधुनैव मूल्यम आवश्यकम तर्हि गृहाण एतत् आभूषणम। और वह कहती है, हे तात, यदि अधुनैव यानी अभी, मूल्यम कीमत, आवश्यकम तर्हि लेना इतना ही आवश्यक है, तर्हि तो गृहाण एतत् आभूषणम, तो इन जेवरों को ले लो, इन जेवरों को ग्रहण करो। देवेशः, फिर देवेश बोलता है, पुत्री के, हे पुत्री, नाहम पाप कर्म करोमि, मैं पाप का काम नहीं करता हूँ। कथम अपि नेच्छामि त्वाम आभूषण विहीनां कर्तुम, तुम्हें आभूषण विहीन कभी भी नहीं करना चाहता हूँ। कथमपि कभी भी, नेच्छामि नहीं चाहता हूँ, त्वाम तुम्हें, आभूषण विहीना आभूषण विहीन, कर्तुम करना, मैं तुम्हें आभूषण विहीन कभी भी नहीं करना चाहता हूँ। नयतु यथाभिलषितान घटान, इच्छानुसार घड़े ले लो। दुग्धम विक्रीय घट मूल्यम ददातु, दूध को बेचकर, दुग्धम विक्रीय यानी दूध को बेचकर, घट मूल्यम घड़ों की कीमत, ददातु दे देना। उभौ, उभौ यानी बच्चों दोनों, दोनों देवेश और मल्लिका के लिए प्रयोग हुआ है। धन्योषि तात, धन्योषि दोनों कहते हैं तात आप धन्य हो, धन्य हो। अष्टम दृश्यम, आठवां दृश्य। मासांतरम संध्याकालः, एकत्र रिक्ताः नूतन घटाः सन्ति। महीने भर बाद का सायंकाल, यानी मासांतरम यानी महीने भर बाद, संध्याकाल संध्याकाल, महीने भर बाद का संध्याकाल। एकत्र रिक्ताः नूतन घटाः, एकत्र यानी इकट्ठे, रिक्ताः यानी खाली, नूतन घटाः यानी नए घड़े, संति यानी हैं, इकट्ठे ही खाली नए घड़े हैं। दुग्ध क्रेतारः, दुग्ध क्रेतारः यानी बच्चों दूध खरीदने वाले। अन्ये च ग्रामवासिनः, च यानी और, अन्ये ग्रामवासिनः अन्य ग्रामवासी, अपरत्र आसीनाः दूसरी ओर खड़े हैं। दूध खरीदने वाले और दूसरे ग्रामवासी दूसरी ओर खड़े हैं। चंदनः धेनुं प्रणम्य, चंदन धेनु को यानी गाय को प्रणाम करके, मंगलाचरणम विधाय पूजा करके, मल्लिकाम आवाहयति मल्लिका को बुलाता है। मल्लिके सत्वरम आगच्छ, हे मल्लिका शीघ्र आओ, सत्वरम यानी शीघ्र जल्दी, आगच्छ आओ, हे मल्लिका जल्दी आओ। मल्लिका आयामि नाथ, मल्लिका बोलती है आती हूँ स्वामी। दोहनम आरभस्व तावत, तब तक, तावत यानी तब तक, दोहनम दुहना, आरभस्व शुरू करो, तब तक दुहना शुरू करो। चंदनः यदा धेनोः समीपं गत्वा दोग्धुम् इच्छति, जब गाय के पास, समीपम यानी पास, गत्वा जाकर, दोग्धुम इच्छति दुहना चाहता है, इच्छति यानी चाहता है, दोग्धुम यानी दुहना, जब गाय के पास जाकर दुहना चाहता है, तदा तभी धेनुः पा पृष्ठपादेन प्रहरति, तभी, तदा यानी तभी, धेनु गाय, पृष्ठपादेन यानी पीछे वाले पैर से, प्रहरति मारती है, तभी गाय पीछे वाले पैर से प्रहार करती है। चंदनश्च पात्रेण सह पतति, चंदनः प्लस च यानी और चंदन, पात्रेण यानी बर्तन के साथ, पात्रेण सह बर्तन के साथ, पतति गिर जाता है। नंदिनी दुग्धम देहि, बच्चों फिर चंदन उस गाय से बोलता है, हे नंदिनी दुग्धम देहि दूध दो, किम जातम ते तुम्हें क्या हो गया। पुनः प्रयासम करोति, फिर से प्रयास करता है। नंदिनी च पुनः पुनः पादप्रहारेण ताड़ित्वा चंदनम रक्तरंजितं करोति। नंदिनी च और नंदिनी ने पुनः पुनः बार बार पाद प्रहारेण ताड़ित्वा पैर के प्रहार से चंदनम चंदन को रक्त रंजितम खून से लथपथ यानी लहूलुहान करोति करती है, बार बार उसको मारती है। हा हतोष्मि, बच्चों चंदन चिल्लाने लगता है, हाय हतोष्मि यानी मैं मारा गया। चीत्कारम कुर्वन् पतति, चीत्कार करते हुए गिरता है। सर्वे सभी आश्चर्येण आश्चर्य के साथ चंदनम चंदन अन्योन्यम च पश्यति, चंदन और एक दूसरे को देखते हैं।